गुट आफनून स्टूरेंट्स आज मैं थोड़ा जनर जिनिंग दे प्रेजनेशन नमबर दो मैं देन जा रहे हैं जरेके तो नोगे एक नमबर दे होंगे लेकिन ओना दा आंसर भी एक लाइन दे वेच जहां फुल फार्म जहां फिल इन दा ब्लैंक दे वेच आएगा पहल कि नेट्वर्क आफ वायर्स कनेटिंग वेर्यस डरीश एंद पार्ट सबस Fujis and अपार्ट स आफ आफ फ्राह इंस्टालेशन बेचिज वायरिंग जू पार्ट नोग तो बना दे में दो आफू आके नेटरिक ओड आफ ड़िल्ट के लिएचं दूं आफ आढ़न दों वाइटिक मोटर वाइण साॉज आेट इवाइए विचो कनवेट्रिक अनर्जी तो मकैनिकल अनर्जी तूहिए देखते चौहिव गयह यह पारचने जिन स्थभी कव्र मॉलं कर देख्दिएआई थी मोटर दे नाल या के पंप लगया हूं दै वाट इस पंप इडिज अ मेकैनिकल डवाइस विच इस जूज टू इंक्रीज प्रैशर ओफ लिकृड ज़ो असी मोटर ओन कर देया ते ओधे नाली पंप नाल अटैच से कर देया वाटो पंप और मेकैनिकल डवाइस है जरह कि किसे लीखृड दा प्रैशन उसी धान देवास्ते उसी यूज कर देया पंप असी विज जूज कर देया पाणि ना अंडरग्राउंड पाणि ना बार ले आ याँ दे ली जाहाँ ना आशी पंप कर देया अगेल की अबेच कर दे कर देन गर्म पारव कार उस्टेश्छ लां डाहितेज है स्टे deficitагंड गरम पानी नो फ्लोँ कर दैसे जेरके हैं पारव चैन ठीरी आज सेडिए ठी आनदा जार गथे ोंद फिस टर्बाइन को Anilk What is transmission of power? Question number 4. Transmitting power from one place to another called transmission of power. Transmission of power दा मीनेगा पी असी अनर्जी एक थांते लगा रहे हैं लेकिन असी उस अनर्जी नो असी दूसरी थांते लेकर जाना है. असी किना दे मदना लेकर जामांगे? जे में की chain आजनगी हैं, gear आजनगे, clutch आजनगे, साड़े जो असी motorcycle चलाने है असी पैडल मार देने हैं अगले engine देनाल लेकिन chain देनाल ओवली पावर पिछले पीजनगे नू भी जान दिया है, इससे दिएक हैं जो सी cycle चलाने आते हैं ऐसी पैडल मार देया, असी पैडल मार देनाल तावली chain देनाल पावर जान्मिट हो रही है, अगले पैजन दूआ ले पर यह था का इडिस काल ट्रांसमेशन ओफ पावर वाट इस विलोस्टी रेशो बच्चो यह वाला कोश्चन बहुत इंपोरेंट है थो नू पांजे नंबर दे वेचे कोश्चन वी तो जुरूर आएगा अथे एदे ना रेलेटर एक नमेरिकल वी थो नू दस नंबर द ड्राइवर्णव sarà स्पीड आफ ड्रिवन ड्राइवर दा मीनिन गया थänger पी जिस सप थां तो असी पावर्नों स्ट मुट्रांसमेशन कर रहा है त्रीवन मतलब कि जन्म हसी ड्राइव कर रहं मेन्स की यम तो इसी मन के चल्रों कि दो गेर है जहां दो पुली्शन एक्पु इसनों कनवर्ट कर रहे हैं असी दे रहे हैं दूसरी थां थे दूसरे शाफ्ट नो ते ओधा फिर डायमेटर भी असी इस इंदर करांगे तुह तुहीं सिंपली जा रखो विलोस्टी रेशो दी डेफिनेशन विलोस्टी रेशो इकल टू स्पीड ऑफ ड्राइवर डिवाइ इंजन लों और असी उसनों कंबस्चन डीजन बाहर नीं कर दें बलकि अंदर ही कर दें तेंग्र कार अवगी हमोटरसाइकल ऑगया असी टेंक यह प्रण ओंग हैं ता जो पट्रोल नों अगर लाग रिया जाँ डीजन अगर लाग रिया ओ इंजन तो बार नीं लागरी ब फुलल फॉर्म आफ इक्सनल कंबस्चन इंजन एगदने नहीं एक्सनल कंबस्चन जन इंजन एड़ी टियर वेच देघे वाषर असी जो फ्यूल है लो प्ट्रोल है जहां कोल है जहां डीसल है ऐसी यों ऑगए देगगा रहे हैं इंजन देबार आज नर घा रहे हैं अगल अगे जाके इंजन नू चलांदी सी अजगाल ट्रेना आ चुकी है दिके पराने जमाने वेचे जो दो ही जूज कदे सी कोले वाली यह ट्रेना तो ओ एक्स्टरनल कंबर्शन इंजन दिया जैद के फ्यूल कोला इंजन तो बार जलिया जा रहे है तो बाच पावर दे रहे है उस समय दो आ गया वाट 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 इस एर कंडिशनिंग सिस्टम एर कंडिशनिंग सिस्टम तो इस सारी जान दियो जिनके असी सिंपली एसी वी कहादा नहीं है एड़ी है इदा अंसर है कंट्रोलिंग दा क्वाल्टी क्वाल्टी दा मतलब प्योटी टेंपरेचर ओफ एन इन्कलोजड चेंबर इस गाल्ड एर कंडिशनिंग सिस्टम एर कंडिशनिंग सिस्टम तो इस सीखी करने आ पी जो हावा किनी कर पियो रहा हुआ है और दस्ट नहीं है जहां ओख और ऑउसिजिए लेवल की है तो दा टेम्परेचर से किना अरख ना चानने हैं कोई व नहीं कंट्रोल करना उननों कहान दिए एर ésus कंडिश्णिक इस्टम कोश्चन नमपर नाइन वहट इस रेफ्री जरेश रेटर तुसीं कर रेश्यों कर दिए विट जजरेंटार नो जान पंज बचान ऑनलिए सी जरेंटार आंसर रहा है रेफिरिजेशन इस दा प्रोसेस ओफ रिदूजिंग एंड मेंटेनिंग दा तेम्परेचर ओफ दा बोडी इसकाल्ड रेफिरिजेशन किसे भी बोडी जे मेंकि तुसी एक्जांपल लालो अपना फ्रेजी लालो ओदे वेच टेम्परेचर नू कटाना अट कटान दे बाद तो उस टेमपरेचरंप नों मेंटेन करना मिकि एक टेमपरिचर जैसे फ्लिदिविक्स करता 5डी संसीच और 5डी सेलसिस ही रहे यह नहों पी कदे टेमपरेचर वाद ही करते यह तुस चीन लेगा रेफिजिजरेशन कोचन नबर 10. how many types of air conditioning systems are there? there are total three types of air conditioning systems विन्डो एर कंडिशनिंग नमबर एक यह दे संट्रल एर कंडिशनिंग विंडो एर कंडिशनिंग ऑंकडिशनर जय्रैकि लिक् snug विंडो तस इसे तांut इसी लगी बार्य आइकंडों Perfectly शीनले if असी उन्हों कहने है विंडो एर कंडिशनिंग सिस्टम सप्लीट एर कंडिशनिंग सिस्टम है जिदे की जल सब्सक्राइब रूम है और डिरेक्ट वार दे अनिवार्मेंट देनाल अटेच नहीं है लेकिन यसी जड़ा पक्का या एसी बाहरा लगांगे इनवार्मेंट वेच लेकिन जिस दए ठंडी हवा कम लेचे मेलेगी ऑसी लगांगे अपने रूम दे वेच असी उन्हों कहने है स्प्लिट एर कंडिशनिंग सिस्टम ते नमबर ते आ गया सेंटरल एर कंडिशनिंग स एक एसी जूज करते हैं बहुत वड़ा ज़रा की पाइपा थे थू ठंडी हवा अलग लग चैंबर जहां अलग लग रूम नू देंदा है इदे एक्जांपल सब्सक्राइब दिया है शोपिंग माल्स शोपिंग माल्स दे शात दे उपर असी सेंट्रल एर गनीशनिक सिस्ट सब्सक्राइब सब्सक्राइब लिएगा जाएगा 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 जाहां सैंट्र एक नेशर करो अगला फ्रुम अगला कोश्चन नंबर ट्वेलव वाटि फ्रुम ब्रीक जिनू क्याधन निया नहीं एंट के जहां देना पन जाल भीच इंदी जैसे कहां नहीं एंट bricks are rectangular blocks of uniform size bricks कि यह rectangular blocks है, ज़ना का size बिलकुँ बराबर होंदा है, which are made by molding, drying and burning असी bricks की में किनना नहीं है, पर है जहाँ, mold इसरो फिर कर देया open air चे dry कर दे या ए सिस्टम कि यसупर नी मॉल्ड भूच किया जदा नंज उन्पलद जानचे विच UP द्राइए हो चुकी यह बर्न कर देया थिए पर्डिह कर देय एक यह प्रwar धी देच अधिन व्य ओदर प्रोसेस देखिन है फुल फॉर्म ऑफ रसी सी रसी दी फुल फॉर्म है रिन्फोर्स्ट सीमेंट कंक्रीट ऐवला कंक्रीट है जिदे चाहिए सीमें नाला असी हो और मटीरियल भी बहुत आड़ कर दें हैं ताकि जो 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 फाउंडेशन है जो सी बेस बना जा रहे हैं अपने बिल्डिंग दा बिल्डिज दा जा किसी दा भी वो बह सकत हो जाएं तो भी चाहिदा जास सकत हो जा झांता है एक आर सीसी दी फुल फॉर्म है रिनफ़ोस्ट सीमेंट कंक्रीट अगला कोश्चन है वट इस कंक्रीट कंक्रीट जो ऐसी जूस कर दें है अपने करान ये नियाच पान देले तांकि जड़ी नी मजबूत हो जाए इट इस एक कंस्ट्रक्शन माटीरियल उप्टेंड बाइ हार्णिंग ओफ मिक्चर ऑफ सीमट, सैंड, ग्रेवल एंड वाटर कंक्रीट की ये कंस्ट्रक्शन माटीरियल है जो इसे बिल्डिंग में आलू जाए है नियाँ आन उपर न जाए है एक बंदा के में हाँ हाड्निंग ओफ मिक्चर ऑफ सीमट, सैंड, स्टोंज ते पानी नो ऐसी मिक्स कर देंग आए ऐसी प्रोपर एक प्रोपोश्टट याद कर लो, समझ के करो, जे नहीं समझ लग दी, ते रटा मार लो, लेकिन ऐख वले कोश्चन तो नुँ एक्जाम दे विच दस नमबर दे विच तो नुँ जरूर आनगे, जरा भी बच्चा वले कोश्चन याद करके चाल जाएगा, एक्जाम चे करके आजाएगा, ते